नमस्कार, आदाब, आप सभी का स्वागत है न्यूज़क्लिक में। आज हम चर्चा करने वाले हैं ईवीएम मशीन्स पर। जिस तरह का प्रेस कॉन्फ्रेंस किया गया, सैयद शाह नाम का जो आदमी थे जिन्हें टेक्निकल एक्सपर्ट बताया गया, वो एक स्काइप इंटरव्यू के थ्रू उन्होंने ज्वाइन किया था इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को, और उसके बाद मीडिया में राजनीतिक चर्चा जिस तरह से गर्मा रही है और उसकी क्या गहराई है और क्या ईवीएम मशीन्स को मैनिपुलेट करना सच में इतना आसान है, इन्हीं सवालों का जवाब देने के लिए हमारे साथ हैं प्रबीर पुरकायस्था, who is the editor in chief of NewsClick. Sir, आप, आपका स्वागत है इस इंटरव्यू में। आ, सबसे पहला सवाल जो एक आम वोटर के दिमाग में आता है कि क्या मेरा वोट इतनी इजीली इस तरह से मैनिपुलेट किया जा सकता है, क्या उसकी कीमत इतनी कम है? जिस तरह का प्रेस कॉन्फ्रेंस अभी किया गया उसके बाद मीडिया में काफ़ी चर्चा हो रही है और वोटर्स के दिमाग में भी ये शंका एक तरह से है।
पहली बात तो ये है कि ईवीएम का सवाल बार बार आता रहता है, इसलिए भी कि एक, एक ऐसा बक्सा है, इसके अंदर काउंटिंग किस तरह से हो रही है, वोट किस तरह से ली जा रही है, उसे किसको दिखता नहीं है। कागज़ तो लोगों को समझ में आता है, तो सवाल इस पे भी रहता है कि ये चीज़ है क्या, तो ये सवाल रहेगा, इसको हम कुछ दूर कर नहीं सकते। सवाल है कि ईवीएम जो आपने पूछा इतना आसानी से क्या बदली जा सकती है, इस पे सोचना समझना पड़ेगा। ईवीएम में वाकई हो, हो क्या रहा है, इसकी जो इलेक्ट्रॉनिक्स है तो इस तरह से बनाई गई है कि उसमें कोई प्रोग्राम अब बदल नहीं सकते हैं। जो प्रोग्राम होता है वो उस चिप के अंदर बर्न बर्न कर दिया जाता है। उसका मतलब उस प्रोग्राम तभी बदल सकता है उस चिप को निकाल के अलग चिप आप उस पर डालें। तो ईवीएम की जो प्रणाली है, जिस तरह से वो वोट रजिस्टर करता है, जिस तरह से वोट वी वीवीपैट पे ट्रांसफ़र करता है, जिस तरह से वो अपना सिग्नल आप लेता है आपके बटनों से, या जिसका काउंटिंग वहाँ जहाँ पर जिस चिप में वो जमा होता है, ये सब इस तरह से होता है कि उस पर बदलाव करने के लिए ईवीएम को फिजिकली बदलना पड़ेगा, ये तो चिप को बदलना पड़ेगा। ये पहली बात है। दूसरी बात, इस आप प्रेस कॉन्फ्रेंस की जो बात कह रही थी, तो प्रेस कॉन्फ्रेंस में पहली बात तो कहा गया था कि ईवीएम ला के हम दिखाएंगे कैसे इसको बदला जा सकता है, कैसे इस पर कारसाजी की जा रही है।
जी।
और इसको भी कहा था अमेरिका से एक्सपर्ट आएगा, बताएगा, फलाना धमाका होगा। पहली बात, कोई भी एक अंधेरे कमरे में बंद होके स्काइप के ज़रिए कुछ भी कहे, उस आधार पे पूरी यहाँ पर एक राजनीतिक वो माहौल बदल जाए, यही एक हमें सोचना पड़ेगा इसकी अहमियत क्या है। तो ये तो इस तरह के प्रेस प्रेस कॉन्फ्रेंस से कोई माने नहीं है, इस पर कोई भी कुछ भी कह सकता है। दूसरी बात है कि उनका वो जो क्लेम था कि 12 लोग थे जिनकी जानकारी था कि कैसे ईवीएम को हैक किया जा सकता है, उस पर सबको उठा के कहीं ले गया, ले जाया गया और वहाँ से 11 लोगों को मार दिया गया और वही एक बचे क्योंकि उनका हार्ट जो है उसकी दूसरी तरफ शरीर की थी, बाएं तरफ नहीं दाएं तरफ थी, इसीलिए वो बच गए। तो ये रजनीकांत जेम्स बॉन्ड का मिला हुआ एक चरित्र नज़र आता है। उसके बाद हैकिंग की भी काबिलियत उनकी यही इतना है कि वो स्नोडेन असांज की जोड़ी भी कब कह सकते हैं। तो James Bond Rajinikanth meet Snowden वाला हिसाब हो गया। दूसरी बात, तकनीकी क्लेम जो है कि सात हर्ट्ज से करीब 400 हर्ट्ज के लगभग फ्रीक्वेंसी से ये ईवीएम में प्रोग्रामिंग को बदला जा सकता, उनका क्लेम था। तो हकीकत तो है कि सात हर्ट्ज को अगर रजिस्टर करना है उसके लिए हज़ारों किलोमीटर लंबी आपकी एंटेना चाहिए, नहीं तो आप उसको उस वेव को आप पकड़ नहीं सकते हो कि फ्रीक्वेंसी अगर कम है तो उसका वेव साइज़ जो है बड़ा होता है, तो वेव लेंथ भी बहुत बड़ा होता है। एक गणेश का सर की जो मोदी जी ने कहा था और गांधारी के सौ बच्चे जेनेटिक्स से पैदा हुए हैं, ये उसी तरह का उसी किस्म का मनगढ़ंत विज्ञान या मनगढ़ंत टेक्नोलॉजी कह सकते हैं।
बिल्कुल।
तो ये तो ये है। मुझे इस पे ख़ास सवाल उनके उनके प्रति है, जैसे सिब्बल साहब है, ये
बिल्कुल, जो वहाँ पर मौजूद थे,
वहाँ मौजूद थे, उन्होंने इसको पुष्टि की क्रेडिबिलिटी दी, उनको आज भी उसके बारे में कुछ कह रहे हैं। Science and technology minister थे, इसके बाद लॉयर, एक लीडिंग लॉयर है बार के, तो इन लोगों को इस तरह चीज़ों को प्रोत्साहन देने के पहले इनको कम से कम एक मिनिमम जो कहते हैं साइंटिफिक क्रेडिबिलिटी वाले लोगों से बात करनी चाहिए कि ये क्लेम्स है, इसके बारे में क्या विचार है।
technology मिनिस्टर जी।
और मुझे लगता है कि एक पॉलिटिकल बैंक्रप्सी है अगर इस तरह का आ, क्या कहते हैं, इस तरह का ख़बरों पे आप जाते हो या इसको आप क्रेडिबिलिटी देते हो।
तो जिस तरह की राजनीतिक बयानबाजी हो रही है, एक जिसे आपने अभी हमारे दर्शकों के लिए बताया कि किस तरह से इस क्लेम्स में जो तकनीकी क्लेम्स किए जा रहे हैं उनमें भी एक खराबी है, और जिस तरह का ये प्रेस कॉन्फ्रेंस था इसके नेचर में भी खराबी दिखने को मिलती है और काफ़ी सवाल इस पर उठाए जा सकते हैं। पर राजनीतिक बयानबाजी जो है वो शुरू हो गई है विदाउट एनी अंडरस्टैंडिंग जो हम देख रहे हैं। और अभी एक एफआईआर भी
विदाउट एनी बेसिस, कोई बेसिस नहीं दिखता, उसके आधार पे बयानबाजी शुरू हो गया।
तो आगे आप इस तस्वीर को किस तरह से देखते हैं कि आगे uh, क्या पॉसिबिलिटीज होंगी?
देखिए, मैं समझता हूँ कि ये जो स्टोरी है ये तो करीब करीब मान के चलना चाहिए, ये चल नहीं सकता। This is dead story. और मुझे लगता है कि एक बार हमारे एक प्राक्तन प्रधानमंत्री थे Gulzari Lal Nanda, acting prime minister थे, तो वो उस एक बात कहा था, हठ योगी कैसे पानी पे चलेगा। पूरा प्रेस को इकट्ठा कर लिया था दिल्ली में और बेचारा हठ योगी पानी में डूब गया था। इस स्टोरी का भी वही हसर होने वाला है। सवाल मेरा मेरे ख्याल से दूसरी चीज़ों पे जानी चाहिए कि दृष्टि दूसरी चीज़ों पे जानी चाहिए। ईवीएम हमारे डेमोक्रेसी में एक अभिन्न अंग इस वक्त बन चुका है और इस ईवीएम पे अगर लगातार शक पैदा होगा तो ये भी है कि जनता की क्रेडिबिलिटी इलेक्टोरल प्रोसेस से उठ सकता है और अगर उठता है तो हमारे राजनीतिक भविष्य बहुत अच्छा नहीं होगा एक देश के रूप में। तो मेरे समझ, मेरा समझ ये है कि पॉलिटिकल पार्टीज़ की एडुकेशन होनी चाहिए कि ईवीएम है क्या चीज़ और उसके बारे में हमारी जानकारी सिर्फ नहीं पर उसकी क्रेडिबिलिटी इलेक्टोरल प्रोसेस की क्रेडिबिलिटी से जुड़ी हुई है, उसको देखते हुए इस प्रोसेस को हम कैसे मजबूत करना कर सकते हैं उसको भी हमें सोचना पड़ेगा। एक बात तो ये है कि ईवीएम संख्या जितनी चाहिए हिंदुस्तान में इलेक्शन को आ, क्या कहते हैं हैक करने के लिए, तो उस संख्या बहुत बड़ी है। वो सिर्फ दो पब्लिक सेक्टर में बनती है, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड और आपका ईसीएल में बनती है। तो ये दो कंपनियों में अगर आप हैक्ड ईवीएम करना चाहते हो किसी में भी, और 10% अगर वोट आप हैक करना चाहते हो तो आपको इसके लिए इतनी बड़ी षड्यंत्र रचनी पड़ेगी कि वहाँ पर सिर्फ जो चिप चिप डिज़ाइनर है, जो चिप बनाता है, जिस पे प्रोग्राम को डाउनलोड करता है, सबकी कारसाजी ज़रूरत है। और वहाँ पे नीचे से लेकर ऊपर की जो अधिकारी होंगे उनकी भी इसमें मदद की ज़रूरत पड़ेगी। इतना बड़ा एक षड्यंत्र करना एक तो ये प्रॉब्लम है। दूसरी बात यह है, इसको जब डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो कौन सा ईवीएम कहाँ जाएगा, ये एक रैंडमाइजेशन के ज़रिए होता है, पहले से निश्चित नहीं होता है। और इसमें इलेक्ट जो दूसरे पार्टीज़ होते हैं, सभी पार्टी पॉलिटिकल पार्टीज़ की शिरकत होती है। तो ये इसको अगर आप देखें कि बटन एक दो तीन चार के पाँच इस तरह से बटन के अलावा ईवीएम को और कुछ मालूम नहीं है। उस बटन में कौन सा पार्टी का कौन सा कैंडिडेट होगा वो स्थान निर्धारित होती है अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर, पहली सबसे बड़ी पार्टियां जिसके नेशनल स्वीकृति मिल चुकी है, इसके बाद स्टेट पार्टी, इसके बाद इंडिपेंडेंस, और हर कैटेगरी के अंदर उसका पोजीशन निर्धारित होते हैं कैंडिडेट की अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर से। तो ये चीज़ें पहले से निश्चित नहीं होती है, तो ईवीएम कहाँ जाएगा ये पहले से निश्चित करना संभव नहीं है अगर हैकिंग करना है, क्योंकि आपने बटन दो को अगर आपने निश्चित एक कर दिया उसे बीजेपी बैठेगी, कैंडिडेट के नाम वहाँ होगा, इसका कोई गारंटी कोई दे नहीं सकता। तो इसको देखते हुए राजनीतिक दलों को ये ज़रूर कोशिश करनी चाहिए इस प्रोसेस को समझे और जो जो इस पे स्टेप्स है प्रोटेक्शन की उसमें वो शिरकत करे पूरी तरह से और पूरी जानकारी के साथ, क्योंकि डेमोक्रेसी कॉन्शियस वोटर और कॉन्शियस पॉलिटिकल पार्टी से बरकरार रह सकती है अपने आप, सिर्फ यंत्रों के सहारे नहीं। हमें इस भी बात को समझना पड़ेगा, कोई भी यंत्र हैक हो सकता है, ये तो सही बात है। हो सकता है कॉन्स्पिरेसी डिफ़िकल्ट हो, बट ऐसी चीज़ नहीं समझना है कि डिफ़िकल्ट होने के बावजूद नहीं होगा कभी। तो पॉलिटिकल पार्टीज और पॉलिटिकल वोटर्स की कॉन्शियसनेस इसके बारे में होनी चाहिए। आखिरी बात कहना चाहूँगा, हाँ ये डिमांड बहुत तरह से आ रहा है कि वीवीपैट जिस पे एक रिकॉर्ड होती है उस रिकॉर्ड को बढ़ाना चाहिए और उसकी काउंटिंग अभी जो है एक ईवीएम मशीन का वीवीपैट से कंपेयर किया जाता है, उसकी संख्या बढ़ानी चाहिए। मैं इसीलिए नहीं कह रहा हूँ कि ये इलेक्शन का प्रोटेक्शन है, बट इसीलिए कह रहा हूँ कि आम जनता में क्रेडिबिलिटी इलेक्शन बढ़ाने की ज़रूरत है, क्योंकि ईवीएम एक ऐसा चीज़ है जिसके वो क्योंकि खुद उसके बारे में नहीं समझते तो उसके बारे में उसका एक शंका रहता है। उसको दूर करने के लिए वीवीपैट का इस्तेमाल बढ़ाना और उसका काउंटिंग टैलिंग जो है करना ज़रूरी है। इसमें दो चीज़ें होगी, एक तो है आपकी ईवीएम ख़राब होने की संभावना ज़्यादा होगी क्योंकि मूविंग पार्ट्स है, कागज़ मूव करता है तो इसलिए थोड़ी सी ख़राबी की संभावना बढ़ जाता है। इलेक्ट्रॉनिक्स पे ख़राबी की संभावना कम होती है, हालांकि उस पर भी होती है। हर इलेक्शन में कुछ ना कुछ ईवीएम में प्रॉब्लम आती है, वो रिप्लेस होती है। दूसरी बात यह है कि काउंटिंग स्लो हो जाएगी। ये दोनों दोनों चीज़ों को हमें स्वीकार करनी पड़ेगी। हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि कुछ अगर प्रोटेक्शन बढ़ाएंगे तो इलेक्शन पे कोई असर नहीं पड़ेगा। ये दो असर इलेक्शन पे पड़ेगा।
इस इंटरव्यू के थ्रू हम उम्मीद करते हैं कि आज हमारे दर्शक अच्छे से ईवीएम के प्रोसेसेस को समझे होंगे। तो प्रबीर, इस बात को विस्तार में हमारे दर्शकों को समझाने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। धन्यवाद देखने के लिए।